अभी हमने पढ़ा हाइड्रोपोनिक्स के बारे में, मैक्रो और माइक्रो NUTRIENTS के बारे में। एक चीज और ध्यान रख लीजिए कि जिस प्रकार से हाइड्रोपोनिक्स होता है वैसा ही एरोपोनिक्स भी होता है। अब ये इसमें क्या होता है, इसमें जड़ जो है, पौधे की जड़ हवा में लटकी रहती है और समय-समय पर उसे पोषक विलयन में डुबाया जाता है। अब आगे हम देखते हैं रोल ऑफ MINERALS, पौधों में खनिज पोषकों की भूमिका। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो प्रत्येक पोषक तत्व होते हैं वो पौधे के अंदर कुछ न कुछ विशेष कार्य करते हैं। आपने यह भी जाना कि पौधे स्पेसिफिक पोषक तत्व होते, पौधों में स्पेसिफिक पोषक तत्व या विशिष्ट पोषक तत्व होते हैं, एक का कार्य दूसरा नहीं कर सकता। तो इस प्रकार हम यह जान पाए हैं अभी तक कि एक पोषक तत्व का कार्य दूसरा नहीं कर सकता है। तो किसी एक तत्व की सांद्रता जब निश्चित क्रांतिक स्तर से कम हो जाती है तो पौधों के जीवन में बाधा, अर्थात कुछ ना कुछ इसके लक्षण दिखाई देते हैं जो उनके लिए विपरीत प्रभाव डालते हैं। आपके भोजन करने की सलाह दी जाती है घर में, संतुलित भोजन कीजिए, पोषक तत्वों से भरा हुआ, विटामिन से भरा हुआ फल फूल, इस प्रकार से भोजन कीजिए कि आपको उससे अधिक मात्रा में पोषक तत्व मिले और आप स्वस्थ रह पाएँ। तो बिल्कुल पौधों में भी यही बातें लागू होती हैं कि अगर उनको सही मात्रा में पोषक तत्व प्राप्त होते हैं तो वे स्वस्थ रहते हैं और वृद्धि और विकास सही ढंग से कर पाते हैं। कि किसी एक तत्व की सांद्रता यदि क्रांतिक स्तर से, क्रांतिक स्तर का अर्थ होता है कि जितना उस पौधे के लिए आवश्यक होती है, उससे यदि कम हो जाती है तो पौधे के पत्तियों में खासकर कुछ ऐसे लक्षण दिखने लगते हैं, या हम उसको बीमारी या रोग के लक्षण भी कह सकते हैं, या पौधों में सही ढंग से विकास नहीं हो पाता, जर्मिनेशन नहीं हो पाता, पुष्पन नहीं हो पाता। तो हम इसी का अध्ययन आगे चलकर करते हैं। ये जो कमी के लक्षण हैं, इसको यदि हम ध्यान से देखें तो पौधों में 17 प्रकार के तत्व होते हैं जो अनिवार्य होते हैं और जिसका उपयोग पौधे कर पाते हैं। इन तत्वों को हम तीन प्रकार में बांटते हैं। सर्वप्रथम पौधों के प्रमुख तत्व।
इससे पहले मैंने बताया था नो प्रॉब्लम कोई। नो से नाइट्रोजन, प्रॉब्लम से फास्फोरस और कोई से पोटेशियम। तो ये जो तीन तत्व हैं ये प्रमुख तत्व हैं जिनकी अधिक मात्रा में पौधों को आवश्यकता होती है। आपने देखा है कि मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कम से कम 10 ग्राम तक जिन पोषक तत्व या जिन खनिज तत्वों की आवश्यकता होती है उन्हें हम मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कहते हैं। तो ये नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस। दूसरा इसमें है पौधों के गौण तत्व। गौण का अर्थ होता है मध्यम। तो ऐसे तत्व इसके अंतर्गत आते हैं जिनकी मात्रा कम मात्रा या गौण रूप में पौधे को आवश्यक होती है। तो इसके अंतर्गत सल्फर, कैल्शियम और मैग्नीशियम। इसके लिए आप ट्रिक याद रखेंगे, सच में कैसा, सच सल्फर, मैग्नीशियम और कैल्शियम कैसा। तीसरा प्रकार हम यदि देखें तो वो है पौधों में सूक्ष्म तत्व। पौधों में ऐसे तत्व जिनकी सूक्ष्म मात्रा हमने माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में देखा है, पढ़ा है कि 0.1 मिलीग्राम पर लीटर जिन खनिज तत्वों की सूक्ष्म मात्रा पौधों में आवश्यक होती है उन तत्वों को हम कहते हैं सूक्ष्म मात्रिक तत्व। इसके लिए ट्रिक याद रखेंगे, फिर जाने क्यों मन मोहे बादल, फिर जाने क्यों मन मोहे बादल। फिर से आप याद रखेंगे आयरन, जाने से जिंक, क्यों बहुत ही सरल है कॉपर, मन वो भी सरल है मैग्नीज, मोहे मॉलिब्डेनम और बी से बोरान। तो इस प्रकार आपको याद करने की भी ज़रूरत नहीं है। यदि आप ये ट्रिक याद रख लेते हैं तो आपको गौण तत्व, सूक्ष्म तत्व और प्रमुख तत्व ये तीनों आपको अच्छे से याद हो जाएंगे और कुल मिलाकर सत्रह तत्व जो हैं आपको ध्यान में रहेगा, क्योंकि नीट और बहुत सारे एग्ज़ाम में ये प्रश्न पूछा जाता है। आपको पता है कि हमारे शरीर के लिए आयरन, हमको बलिष्ठ करने के लिए या एनर्जी के लिए हमको आयरन की आवश्यकता होती है। तो चलिए कल से एक प्रयोग करते हैं कि हम नाश्ते में आयरन, क्योंकि लोहा में ही आयरन है, लोहा ही आयरन है, तो चलिए नाश्ते में आप लोग भी और मैं भी आयरन खाना चालू करते हैं, मतलब लोहा को हम खाना चालू करते हैं छर्रे के रूप में या छोटे-छोटे छीलन के रूप में या छोटे-छोटे टुकड़े के रूप में, चलेगा?
बिल्कुल नहीं चलेगा, क्योंकि आपको पता है कि भले ही आयरन पाया जाता है लोहे में, लेकिन आप लोहे को सीधे ग्रहण करके फिर उससे आयरन आपको नहीं मिलेगा। तो बिल्कुल वैसा ही पौधों में भी होता है कि पौधों में इतने सत्रह पोषक तत्व या खनिज पदार्थ जो खनिज तत्व पाए जाते हैं, उनको पौधे किसी विशेष रूप में ग्रहण करते हैं और इसके बारे में ही हम विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो इसी में ही सर्वप्रथम हम देखेंगे C H O, carbon, hydrogen और ऑक्सीजन, क्योंकि ये जो सी एच ओ है, चतुर सिंह ओझा मैंने बताया था इसके लिए, तो ये तत्व जो है स्ट्रक्चरल या रचनात्मक तत्व कहलाते हैं। क्यों कहलाते हैं? क्योंकि ये सी एच ओ से बनता है, क्या बनता है याद कीजिए, पौधे जो हैं सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं, और यही जो सी एच ओ जब बीटा ग्लूकोज होता है तो कोशिका का सेल वॉल, कोशिका के सेल वॉल या कोशिका भित्ति बनाता है। और आप ये भी जानते हैं कि चाहे पौधे हों, चाहे सूक्ष्म जीव हो, चाहे व्हेल, ब्लू व्हेल हो, सभी का शरीर कोशिकाओं से बना होता है। तो जो प्लांट का सेल वॉल है, कोशिका भित्ति है, वो सेलुलोज की बनी होती है और ये सेलुलोज एक प्रकार का ग्लूकोज है। तो कार्बन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, इससे लगभग पौधे का 94% भाग, चौरानवे प्रतिशत भाग इन्हीं तत्वों से मिलकर बना होता है। शेष 6% अन्य सभी तत्वों से बना होता है। तो अब हम देखते हैं कि पौधे इसको किस रूप में ग्रहण करते हैं। तो जो कार्बन है वायुमंडल में शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत मात्रा में उपलब्ध है और पौधे इसको सीधे वायुमंडल से ग्रहण करते हैं। हाइड्रोजन को भी प्लांट सीधे ग्रहण नहीं करते हैं, बल्कि उसके एक यौगिक के रूप में जिसे आप हम सभी उपयोग करते हैं, जल, तो एच टू ओ के रूप में हाइड्रोजन को पौधे ग्रहण करते हैं। और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को पौधे वायुमंडल से ग्रहण करते हैं। तो ये चीज़ें आप याद रखेंगे कि जो कार्बन है, ऑक्सीजन है और हाइड्रोजन है, इन तीनों को पौधे वायुमंडल से ग्रहण करते हैं। लेकिन जो शेष तत्व आगे हम पढ़ेंगे उसको पौधे मृदा से ग्रहण करते हैं। तो नेक्स्ट हमारा तत्व है नाइट्रोजन। हम सभी को पता है कि वायुमंडल में या हमारे एटमॉस्फेयर में सबसे अधिक मात्रा में लगभग 78% नाइट्रोजन उपलब्ध है।
लेकिन ये भी ध्यान रखने योग्य बात है कि इस नाइट्रोजन को पौधे सीधे ग्रहण नहीं कर सकते। जी हाँ, बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि सीधे नाइट्रोजन के रूप में पौधे इसको ग्रहण नहीं कर सकते। तो पौधे किस रूप में ग्रहण करते हैं फिर? इस तत्व को वायुमंडल में अधिक मात्रा में उपयोग होने के बाद भी स्टोमेटा में तो ये चल जाता है, सामान्य जो गैस होती है उसमें मिक्स होके वो स्टोमेटा में भी जाता है, लेकिन वो फिर बाहर निकल जाता है। तो इसको तीन इसके यौगिक के रूप में ग्रहण करते हैं पौधे मिट्टी से। पहला है नाइट्रेट के रूप में NO3 minus, दूसरा नाइट्राइट के रूप में NO2 minus और तीसरा अमोनिया के रूप में NH4 positive. तो अमोनिया के साल्ट के रूप में पौधों को ये प्राप्त होता है। तो अभी मैंने नहीं बताया है कि ये पौधे इसको कैसे ग्रहण करते हैं। तो इसके लिए हम चलते हैं फेबेसी कुल के पौधों में, जिसको हम फलीदार पौधे भी कहते हैं। चना, मटर, सोयाबीन। अच्छा, धीरे धीरे मैं आते जा रही हूँ। जब इन पौधों को, इन फलियों को जब हम खाते हैं राजमा, तो कहा जाता है कि प्रोटीन इनसे प्राप्त होता है। तो देखिए पूरा सीधा संबंध है नाइट्रोजन का प्रोटीन से। आगे इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो कुछ ब्लू ग्रीन एल्गी और कुछ जीवाणुओं में नाइट्रोजन गैस को पौधों में स्थिरीकरण करने की क्षमता होती है। स्थिरीकरण मतलब फिक्सेशन। फिक्सेशन हम किसे कहते हैं? वायुमंडल में व्याप्त मुक्त नाइट्रोजन को पौधे के ग्रहण करने लायक, जैसे आप सीधे चावल का दाना नहीं, आपके थाली में यदि परोसा जाए कि चलो थोड़ा सा चावल का दाना खा लो, गेहूं खा लो, दाल खा लो, कार्बोहाइड्रेट मिलेगा, और कच्ची कच्ची भाजियां रख दी जाए तो खा तो पाएंगे आप, लेकिन बड़ी मुश्किल से। तो उस प्रकार ही पौधों को भी जो पोषक तत्व हैं इस रूप में दिए जाते हैं जिससे वो ग्रहण कर सके। तो ये जो कुछ जीवाणु होते हैं जो फेबेसी कुल या फलीदार पौधों की जड़ों में पाए जाते हैं, राइजोबियम है, तो इनमें वायुमंडल की स्वतंत्र नाइट्रोजन को स्थिरीकृत या फिक्सेशन करने की क्षमता पाई जाती है और नाइट्रेट, नाइट्राइट और अमोनिया के रूप में ये जीवाणु नाइट्रोजन को बदलते हैं और पौधे आसानी से ग्रहण कर लेते हैं। तो पौधों में भी इस प्रकार का सहजीविता का संबंध पाया जाता है जिसमें दोनों एक दूसरे से लाभ प्राप्त करते हैं। ये भी एक ध्यान रखेंगे कि क्योंकि ये पोषक तत्व या खनिज तत्व मिट्टी से मिल रहे हैं और मिट्टी को तो पता नहीं है कि क्या चीज़ रखना है, कौन सा पोषक तत्व रखना है, कहाँ पर प्लांटेशन किया जाएगा। तो हर जगह की मिट्टी में इन पोषक पदार्थों की मात्रा अलग-अलग हो सकती है। तो उन स्थानों पर जहाँ पर नाइट्रोजन की मात्रा मिट्टी में कम होती है, दलदली क्षेत्र है, तो उन जगह पर कुछ ऐसे प्लांट्स भी पाए जाते हैं। क्या आपने सुना है कि पौधे भी मांसाहारी होते हैं या पौधे भी किसी जीव को खा सकते हैं? नहीं सुना है तो मैं बता देती हूँ कि जिन स्थानों पर नाइट्रोजन की कमी होती है मृदा में, तो उन स्थानों पर निपेंथिस या घटपर्णी या कलश पादप, क्योंकि बहुत ही सुंदर एक प्लांट रहता है और उसका जो शेप होता है वो कलश या मटकी के समान होता है और उसका जो पंखुड़ी होता है या पत्ती होता है वो बहुत ही सुंदर आकर्षक होता है इस प्रकार से, और वो अपना ढक्कन ऐसा खुला रखता है। तो कुछ कीट इंसेक्ट वहाँ पर आते हैं और उसमें से एक बहुत सुंदर नेक्टार की खुशबू आने लगती है। तो वहाँ पर जब कीट पहुँचते हैं तो वो खुशबू के कारण से उसमें अंदर जाते हैं और उस निपेंथिस में कुछ चिपचिपा पदार्थ पाया जाता है, उसमें बुरी तरह से वो फंस जाते हैं, निकल नहीं पाते हैं। इस प्रकार वह पौधा उन कीटों को भक्षण कर जाता है। तो मैं यही बताना चाह रही हूँ इसके माध्यम से कि कुछ कीट भक्षी पौधे निपेंथिस, यूट्रिकुलेरिया नाइट्रोजन की कमी वाले मिट्टी में उगते हैं, जो कीटों का भक्षण करके भी नाइट्रोजन की पूर्ति अपने बॉडी के लिए या अपने ग्रोथ के लिए कर पाते हैं। अब हम देखते हैं नाइट्रोजन के प्रमुख कार्य। नाइट्रोजन पौधों के लिए बहुत ही आवश्यक है। क्यों आवश्यक है? क्योंकि आपके बॉडी में भी ज़रूरी है नाइट्रोजन और पौधों की बॉडी में भी ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि हमारा जो मेन ढांचा है, मेन स्ट्रक्चर है, वो हमारा प्रोटीन ही बनाता है और प्रोटीन का जो सब्सटेंस है या प्रोटीन का जो घटक है वो है नाइट्रोजन। जिस प्रकार से एक मोती की माला गूंथी रहती है और एक-एक मोती से हम उसको गूंथते हैं, तो उसी प्रकार से जो प्रोटीन होता है वह अमीनो अम्लों का बहुलक होता है या अमीनो अम्लों से बना होता है और ये अमीनो अम्ल NH2 NH2 nitrogen आ गया ना, तो मतलब नाइट्रोजन प्रोटीन का आवश्यक खनिज है या घटक है। तो नाइट्रोजन या अमीनो अम्ल से ही प्रोटीन बनता है। दूसरा नाइट्रोजन का उपयोग है जीव द्रव्य व क्लोरोफिल का यह अभिन्न भाग है। तीसरा, पौधों की वृद्धि व साइटोक्रोम।
के लिए भी यह अत्यंत आवश्यक है। इसकी अनिवार्यता पौधे के विशेषकर विभाज्योतक विभाज्योतक अर्थात मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, जहाँ पर विभाजन होते रहता है और लगातार वृद्धि होती है। तो पौधे में कहाँ पर विभाजन होता है? एक तो रूट टिप, रूट टिप में और दूसरा शूट टिप में। प्ररोह के अग्रभाग और जड़ के निचले भाग में निरंतर वृद्धि होते रहती है। तो इन दो भागों में नाइट्रोजन अत्यंत आवश्यक होता है। पौधों में अच्छे उत्पादन या प्रोडक्टिविटी के लिए जमीन में यदि नाइट्रोजन बना रहेगा तो इसके लिए समय-समय पर हमें खाद या यूरिया भी डालना पड़ेगा। और साथ ही साथ फसल चक्र भी आपने सुना है ना कि मटर के बाद गेहूं, तो एक रबी फसल के बाद एक खरीफ फसल, किसान इसी प्रकार ही फसल को बोता है, फसलों को बोता है। इसे शस्यावर्तन भी कहते हैं या फसल चक्रण भी कहते हैं। तो जितने भी चीज़ें हम अपने खेतों में या गांव का व्यक्ति अप्लाई करता है वो सभी साइंटिफिकली प्रूव्ड है या साइंटिफिक वे में सभी चीज़ें वह करता है। ऐसा इसलिए भी है कि जो मटर या फलीदार पौधे हैं उनकी गांठ में ही कुछ विशेष जीवाणु राइजोबियम पाया जाता है जो नाइट्रोजन का फिक्सेशन या स्थिरीकरण करता है। जब फसल पूरी तरह से वहां से कट जाता है फिर भी उसकी जड़ें तो वहां मौजूद होती हैं, तो वो जड़ें वहां सड़कर फिर जमीन में पर्याप्त नाइट्रोजन वहां पर दे देती हैं या नाइट्रोजन वहां पर जमीन को मिल जाता है। मिट्टी में एक प्रश्न आता है कभी-कभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कि मिट्टी में फसल उगाने के लिए कौन सी गैस जरूरी है? तो जी हाँ, उत्तर इसका होगा नाइट्रोजन। धान की खेती करने वाला किसान, हाँ हाँ सुनिए, धान की खेती करने वाला किसान हर साल हजारों रुपया यूरिया और खाद में अपना लगा देता है, जबकि इसकी कमी पूरा करने के लिए एक आसान और एक सस्ता उपाय जो मुश्किल से 50 या 100 रुपए में भी हो सकता है, ये भी है। तो वो उपाय कौन सा है? हाँ, हम नाइट्रोजन की पूर्ण रूप से आपूर्ति के लिए ब्लू ग्रीन एल्गी या नीले हरे शैवाल भी वहां पर धान के खेतों में डाल सकते हैं। जो ब्लू ग्रीन एल्गी या नीले हरे शैवाल होते हैं वो एक प्रकार से साइनोबैक्टीरिया होते हैं। उसमें साइनो का अर्थ है सियान शब्द से बना है ये, और इसका अर्थ है नीला हरा। तो देखिए कितना महंगा मिलता है हमारा यूरिया और कितना सस्ता मिलता है हमारा ब्लू ग्रीन एल्गी या नीला हरा शैवाल। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आप कौन सा तरीका अपनाएंगे।
इसके अलावा पोल्ट्री खाद जो होता है उसमें सर्वाधिक नाइट्रोजन होता है, जो पौधे के जड़ व तना के सेहत, विकास, अवशोषण, परिवहन और उत्सर्जन, इन सभी जैविक क्रियाओं को बढ़ावा देता है। तो इसलिए नाइट्रोजन पौधों के लिए अत्यंत ही अनिवार्य है। अब देखते हैं कि इसकी कमी से पौधे में या डेफिशिएंसी से पौधे में कौन से लक्षण दिखाई देते हैं। तो नाइट्रोजन की कमी से पत्तियां पीली पड़ जाती हैं, साथ ही साथ पौधे बौने हो जाते हैं, फूल या तो देर से खिलते हैं या खिलते ही नहीं। और आप सभी जानते हैं कि जब फूल खिलेंगे परागण होगा, परागण से ही निषेचन होगा और बीज बनेंगे और हमको अधिक मात्रा में उत्पादन प्राप्त होगा। अधिकता अति सर्वत्र वर्जयेत। अधिकतर खनिज तत्व या पोषक तत्व जो हैं उनकी कमी और अधिकता दोनों ही हानिकारक होती है। इसलिए मैंने एक शब्द यूज किया था, क्रांतिक सांद्रता, मतलब जितना उसको आवश्यक है, न कम न ज़्यादा। तो नाइट्रोजन की अधिकता से पौधों में कायिक वृद्धि अधिक तेज हो जाती है, जिसके लक्षण स्वरूप पत्तियां हरे और गहरे रंग की हो जाती है। साथ ही साथ तना अत्यंत दुबला और कमजोर हो जाता है। अब जब तना दुबला और कमजोर हो गया तो बाहरी जो जीवाणु या फिर कवक है वो आसानी से उसमें अटैक कर सकते हैं। तो ये इसका अधिकता से प्रभाव होता है कि कमजोर तने पर कवक व जीवाणुओं के प्रति अधिक रोगग्राही हो जाते हैं।